अब डिफेंस एग्जाम क्रैक करना हुआ और भी आसान। Trishul Defence Academy लेकर आए हैं बिल्कुल ही एडवांस लर्निंग ऐप। तो आज ही ज्वाइन करें और स्टार्ट करें अपनी ऑनलाइन क्लासेस।
जय हिंद बच्चों, मैं आपका अपना मैथमेटिक मेंटर प्रभात यादव आपके अपने YouTube channel Trishul Defence Academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे मैं आपका स्वागत करता हूँ। प्यारे बच्चों, आज हम लोग बात करने जा रहे हैं क्लास ट्वेल्व के जो टॉपिक है डेफिनेट इंटीग्रेशन या डेफिनेट इंटीग्रल। ये डेफिनेट इंटीग्रल जो क्लास ट्वेल्थ की टॉपिक है ये डोगराज बैच के लिए। डोगराज बैच का मतलब ये होता है कि ऐसे बच्चे जो ट्वेल्थ में रहते हुए एनडीए को क्रैक करना चाहते हैं, ऐसे बच्चों के लिए हम लोग एक ऑनलाइन या ऑफलाइन एक बैच लॉन्च कर रहे हैं, जिस बैच का नाम है डोगराज। डोगराज का मतलब होता है हिमालय की, हिमालय की चोटी की तरह, चट्टान की तरह एकदम, अ, खड़े रहे, एकदम स्तंभ रहे, एकदम मतलब बहुत ताकतवर से यहाँ पे उसका मतलब है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि हम लोग इस बैच में आपका मेंटल मैथमेटिक्स में मैं स्पेशली इस लेवल पे डेवलप कर दूँगा कि आप एनडीए के क्वेश्चन को बहुत ईजी तरीके से क्रैक कर सकते हैं। अगर एक कंपटीशन की, इस भारी भरकम कंपटीशन की अगर हम लोग प्यारे बच्चों बात करें तो आप देख रहे हैं, चाहे वो यूपीएससी हो, यूपीएससी का मतलब ये हुआ कि यूपीएससी जो एग्जाम, एग्जाम कंडक्ट कराती है, चाहे आईएएस हो, चाहे आपका एनडीए हो, चाहे सीडीएस हो, चाहे सीएएफएफ हो, आप देख रहे हैं कि इसमें इसकी जो कंपटीशन दिन प्रतिदिन बढ़ते चले जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि इसमें नंबर ऑफ कैंडिडेट अलग-अलग प्रांत से आते हैं, काफ़ी इंटेलिजेंट होते हैं, अलग-अलग ट्यूटर से अलग-अलग टाइप के नॉलेज प्रैक्टिस करके आते हैं। तो जब आप एक, अ, इंडिया लेवल के प्लेटफॉर्म पे जब आप आते हैं, इंडिया लेवल के कंपटीशन में जब आप बीट करते हैं, तो इसका मतलब ये होता है कि वहाँ पे आपको कंपटीशन टफ मिलता है। तो इसलिए आप टफनेस को अगर झेल के निकलते हैं या टफनेस को फेस करते हुए आप निकलते हैं तो आपके सिलेक्शन की प्रोबेबिलिटी कुछ ज़्यादा हो जाती है। तो प्यारे बच्चों, इसमें मैं आपको एनडीए के ऐसे ऐसे क्वेश्चन कराऊंगा, ऐसे ऐसे कॉन्सेप्ट बताता हूँ जो क्लास ट्वेल्थ में आपको बोर्ड के साथ साथ ही आपके एनडीए के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन और कैसे क्वेश्चंस बन सकते हैं, कैसे क्वेश्चन आ सकते हैं, कैसे इसका ट्रेंड एनालिसिस है, कैसे आपको पढ़ना है, ये सारी बातें हम लोग इस बैच में, अ, फोकस करते हैं। तो आइए थोड़ा सा इसके कुछ बेसिक प्रॉपर्टी के बारे में समझते हैं, फिर कुछ एक दो चार एनडीए का, अ, क्वेश्चन जो बेसिक प्रॉपर्टी पे है उसको कैसे हम लोग, अ, हल करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आप स्क्रीन पे देख रहे हैं डेफिनेट इंटीग्रेशन। डेफिनेट इंटीग्रेशन का मतलब क्या होता है? निश्चित समाकलन। निश्चित समाकलन का मतलब क्या होता है कि एक ऐसा इंटीग्रेशन, एक ऐसा समाकलन का मतलब होता है सम करना। यानी हम चीजों को अगर हम लोग सम करते हैं तो हमको एक अगर फिक्स चीजों को आप सम करेंगे तो आपको एक फिक्स वैल्यू आएगी। डेफिनेट का मतलब क्या होता है कि आप कुछ फिक्स चीजों को ही आप जोड़ते हैं तो आपको फिक्स चीजें मिलती हैं। सिंपल भाषा में आप समझिए। आइए, तो डेफिनेट इंटीग्रेशन को प्यारे बच्चों हम लोग डिनोट किससे करते हैं, कुछ इस टाइप का। जैसे मान लीजिए कोई एक फंक्शन है आपका एफ एक्स, आपने इसको इंटीग्रेट किया, सपोज करिए वन से लेके टू तक, तो ये यक्स का फंक्शन है, तो ये यक्स बराबर वन से लेके ये हो जाएगा आपका यक्स बराबर टू। प्यारे बच्चों इसको हम लोग बोलते हैं इसकी लोअर लिमिट, जिसको आप हिंदी में बोलते हैं निम्न सीमा, और इसको हम लोग बोलते हैं अपर लिमिट, जिसको आप बोलते हैं उच्च सीमा। ठीक, तो हम लोग अगर ये मान लीजिए कोई दूसरा फंक्शन लिखा रहेगा, जैसे मान लीजिए एफ टी डी टी लिखा हुआ, तो यहाँ पे टी बराबर वन से लेकर टी बराबर टू तक। अब इधर देखिए इसका यूज कैसे करते हैं। अब सपोज करिए कि इसका इंटीग्रेशन आपका कैपिटल एफ एक्स और इसमें एक कांस्टेंट जोड़ते हैं वन से लेके टू तक। तो सबसे पहले जब इसको हम लोग सिंप्लीफाई करते हैं प्यारे बच्चों, तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, ये अपर वाली लिमिट को यहाँ पे हम लोग रखते हैं। तो अगर अपर वाली लिमिट को आप रखेंगे तो ये हो जाएगा आपका F two plus C minus, जब लोअर वाली लिमिट रखेंगे तो इसको आप लिखेंगे एफ वन प्लस सी। अब इसको अगर आप सिंप्लीफाई करेंगे तो ये हो जाएगा F two plus C minus F one minus C, ये सी से सी कैंसिल आउट हो जाएगा, यानी कि F two minus F one. एक कोई फंक्शन है जिसकी टू पे वैल्यू और वन पे वैल्यू का जो डिफरेंस है एक फिक्स वैल्यू आएगी, एक निश्चित मान आएगा, इसलिए इसको हम लोग बोलते हैं डेफिनेट इंटीग्रेशन। तो हमको एक चीज अब यहाँ पे ये समझ में आ गई कि सर इसमें जो अगर आप इसका, तो मतलब हम लोग डायरेक्ट इसका यूज करेंगे कि हमने यहाँ पे एक चीज ये देखा कि जो ये फंक्शन लिखा है x बराबर वन से लेकर x बराबर टू तक, जब आप इसको इंटीग्रेट कर रहे हैं तो हम लोग इसमें क्या करेंगे, यहाँ पे हम लोग कैपिटल सी का यूज नहीं करेंगे, यानी कि यहाँ पे सी का हम लोग यूज नहीं करेंगे क्योंकि इससे इसके ऊपर कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा। तो डायरेक्ट जो इसका इंटीग्रेशन होगा उसको इंटीग्रेट करेंगे और लिमिट लोअर से अपर लिमिट तक हम लोग यहाँ पे यूज कर लेंगे। अब इसको सिंप्लीफाई कैसे करेंगे, आप लिखेंगे प्यारे बच्चों upper limit minus lower limit, और यही आपका डायरेक्ट आंसर आएगा। ठीक, तो ये जो कहानी लिखी हुई है आप इस कहानी को पढ़ लीजिए, इसका सार जो है, इसका जो मेन मतलब है, जो मेन थीम है, यही है। ठीक, आइए ये डेफिनेट इंटीग्रेशन से जो हमारे ये सब का मतलब वही है। ठीक, आइए अब हम लोग इसके डायरेक्ट इसके प्रॉपर्टी पे आते हैं। ठीक, क्योंकि हमारा जो डेफिनेट इंटीग्रेशन होता है, अगर इससे जो अच्छे क्वेश्चन की बात करेंगे जो आपके बोर्ड एग्जाम में भी आते हैं, चाहे आप यूपी बोर्ड के हो, चाहे सीबीएसई बोर्ड के हो, चाहे आईएससी बोर्ड के हो, इसके प्रॉपर्टी पे बेस्ड ही अच्छे क्वेश्चन आते हैं जो आपके फाइव मार्क्स के होते हैं, चाहे एट मार्क्स के होते हैं। अगर एनडीए में बात करेंगे कि सर डेफिनेट इंटीग्रेशन यानी निश्चित समाकलन का क्या वेटेज रहता है, तो कम से कम पाँच से छह क्वेश्चन का वेटेज रहता है प्यारे बच्चे, क्योंकि मैं पिछले दस सालों से defence specially NDA, air force, navy और फाउंडेशन के बच्चों को मेंटली डेवलप कर रहा हूं, तो मुझे पता है कि हर टॉपिक से किस किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन आते हैं और क्या वेटेज रहता है। ठीक, क्वेश्चन का लेवल क्या रहता है, कितने सिंपल क्वेश्चन आते हैं, कितने मॉडरेट क्वेश्चन आते हैं, कितने हॉट क्वेश्चन आते हैं। हार्ड का सेंस का मतलब ये होता है कि ऐसे क्वेश्चंस जिसको आप डायरेक्ट सॉल्व नहीं कर पाते हैं, जिसमें कुछ न कुछ कॉन्सेप्ट छुपी रहती है, कुछ न कुछ के पॉइंट छुपी रहती है, वो छोटी सी चाबी छिपी रहती है कि उस चाबी को पकड़ लेंगे तो बड़े से बड़े ताला को आप इजी तरीके से खोल सकते हैं। जैसे इस बार ही हमारे डोगराज बैच का एक बच्चा एंड एक बच्चा फाइनल सिलेक्शन लिया, तीन चार बच्चे रिटर्न क्वालिफाई किए, ठीक है। तो इसे हर बैच के कुछ न कुछ बच्चे क्वालिफाई करते हैं। तो पहले अटेम्प्ट में अगर आप एनडीए क्वालिफाई कर रहे हैं तो एक बड़ी बात है। चलिए आइए अब यहाँ पे हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं इसकी प्रॉपर्टी पे। प्रॉपर्टी मतलब होता है गुणधर्म। ये कह रहा है कि अगर कोई भी फंक्शन लिखा है एफ एक्स, अगर एक्स के रिस्पेक्ट में आप उसको इंटीग्रेट करते हैं, लेकिन अपर लिमिट और लोअर लिमिट अगर दोनों सेम है तो प्यारे बच्चों इसको इंटीग्रेट करने की जरूरत नहीं, इसका आंसर हमेशा जीरो आएगा। ठीक, क्यों? सपोज करिए इसका इंटीग्रेशन आपका आ गया कैपिटल एफ एक्स, तो आप इसको लिख देंगे कि यानी कि ये लिखा है आपका ए से लेके ए तक एफ एक्स डी एक्स। आप कहेंगे सर ए है कैपिटल एफ एक्स, अब इसकी लिमिट लगा देंगे ए से लेके ए तक, ए हो जाएगा आपका F A minus F A और ए क्या हो जाएगा आपका जीरो। तो हमको टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है, ये प्रॉपर्टी हमारे दिमाग में रहेगी तो डायरेक्ट हम लोग क्वेश्चन में इसका यूज करके क्वेश्चन के आंसर को बहुत कम टाइम में हम लोग उसको शट आउट कर देंगे। दूसरा देखिए, अगर ए से बी के बीच में किसी फंक्शन को आप एक्स के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट कर रहे हैं, अगर उसको किसी दूसरे वेरिएबल के रिस्पेक्ट में आप इंटीग्रेट कर रहे हैं सेम लिमिट पे, तो दोनों की वैल्यू आपस में इक्वल होगी। प्रॉपर्टी थर्ड ये कह रही है कि अगर ए से बी के बीच में आप एफ एक्स डी एक्स को इंटीग्रेट कर रहे हैं, अगर इसकी लिमिट को इंटरचेंज कर दिया, अपर लिमिट को लोअर लिमिट पे लगा दिया और लोअर लिमिट को अपर लिमिट पे लगा दिया, तो इसकी वैल्यू पे कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, बस इसकी साइन चेंज हो जाएगी। इसलिए दोनों को बराबर रखने के लिए इसके आगे हम लोग माइनस साइन लगा देंगे। ठीक, अगर ए से बी के बीच में किसी फंक्शन को आप इंटीग्रेट कर रहे हैं, ये फंक्शन बीच में कहीं पे ब्रेक हो रहा है, तो जहां पे ब्रेक हो रहा है पहले वहां तक आप इंटीग्रेट करेंगे, फिर उसके आगे से लेके बी तक इंटीग्रेट करेंगे। मतलब मैं ये कहना चाह रहा हूं कि जैसे सपोज करिए कि कोई एक फंक्शन है आपका y बराबर एफ एक्स, ये लिखा है आपका a, ये लिखा है आपका b। आप देख रहे हैं कि इस एक पॉइंट मान लीजिए सपोज करिए c है, ये लिखा है आपका y बराबर एफ एक्स।
हम चाहते हैं ए से लेके बी के बीच में इसको इंटीग्रेट, मतलब इसकी वैल्यू को फाइंड आउट करना चाहते हैं। आप देख रहे हैं सी पॉइंट पे ए क्या हो रहा है, ये चेंज हो रहा है, तो आप सबसे पहले ए से सी के बीच में इंटीग्रेट करेंगे, फिर सी से लेके बी के बीच में, ठीक। इससे ज्यादा रहेगा, इससे ज्यादा पॉइंट पे अगर ब्रेक हो रहा है तो आप इसके ज्यादा पॉइंट पे आप इसको इंटीग्रेट करेंगे, ठीक। ये बड़ी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है। क्या अगर किसी फंक्शन को जीरो से ए के बीच में, ए कुछ भी हो सकता है, one two three four minus plus कुछ भी, एफ एक्स डी एक्स, तो इसकी वैल्यू वही आएगी प्यारे बच्चों, ए में से एक्स को अगर आप सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ए माइनस एक्स डी एक्स। जैसे हमने लिखा जीरो से पाई बाई टू, ये लिखा है साइन एक्स डी एक्स। आप कहेंगे सर इसकी वैल्यू वही आएगी जीरो से pi by two sine pi by two minus x d x, और यानी कि यही sine pi by two minus x class eleventh में आप पढ़ते चले आ रहे हैं, इसकी जो वैल्यू होगी कॉस एक्स डी एक्स, यानी अब इन दोनों का मान आपस में इक्वल होगा, ठीक। चलिए आइए हम लोग नेक्स्ट प्रॉपर्टी की बात करते हैं, जो कि प्रॉपर्टी नंबर सिक्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है फॉर एनडीए के पर्पज से, ठीक। देखिए अगर माइनस ए से ए के बीच में किसी फंक्शन को इंटीग्रेट करने की बात करें, माइनस ए से ए किसी फंक्शन के, माइनस ए से माइनस टू से टू, माइनस वन से वन, माइनस थ्री से थ्री, माइनस फोर से फोर, या माइनस वन बाई टू से वन बाई टू के बीच में किसी फंक्शन को इंटीग्रेट करने के लिए, तो प्यारे बच्चों डायरेक्ट आप इसको इंटीग्रेट करने के चक्कर में आप न पड़िएगा। इसके देखिए इसके दो ही आंसर आते हैं। आप इस फंक्शन को चेक करिए, अगर ये फंक्शन एक ऑड फंक्शन है, मतलब विषम फलन है, विषम फलन का मतलब है कि अगर x को आपने रिप्लेस कर दिया माइनस एक्स से और माइनस अगर पहले आ गया तो ये ऑड फंक्शन है, डायरेक्ट इसका आंसर आप जीरो करिएगा, ठीक। अगर एफ एक्स एक इवन फंक्शन यानी x की जगह आपने माइनस एक्स लिखा और ये माइनस इसके पहले नहीं आया, यानी कि ये एफ एक्स ही रह गया, तो जो फंक्शन यहाँ पे एफ एक्स होगा इसको आप बोलेंगे कि इस जो फंक्शन है ये हो जाएगा आपका इवन फंक्शन। तो अब इसको टू टाइम्स जीरो से a f x d x को आपको इंटीग्रेट करना पड़ेगा। मतलब क्या है, इधर देखिए, अगर एक एग्जाम्पल के माध्यम से मैं समझाना चाहूं, जैसे मैंने लिखा कि माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में लिखा है साइन एक्स डी एक्स, तो ये जो साइन फंक्शन लिखा है एक क्या है, एक ऑड फंक्शन है, विषम फलन। क्यों? क्योंकि हम लोग जानते हैं क्लास अलेवन से ही पढ़ते चले आ रहे हैं कि साइन माइनस एक्स बराबर होता है माइनस का साइन एक्स।
तो आपको इंटीग्रेट करने की जरूरत नहीं है, इसका आंसर डायरेक्ट आप लिख देंगे जीरो। लेकिन यहीं पे अगर आपका लिखा है माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में और आपका लिखा है कॉस एक्स डी एक्स, तो अब एक कॉस एक्स क्या है, इवन फंक्शन है, एक सम फलन है। तो अब इसका आंसर आप लिखेंगे टू टाइम्स जीरो से पाई बाई टू, आप इसको लिखेंगे कॉस एक्स डी एक्स। ठीक, अभी मैं इसमें इंटरेस्टेड नहीं हूं कि कॉस एक्स का इंटीग्रेशन क्या होगा, इसको कैसे सिंप्लीफाई करेंगे, मतलब कि अब इस बात को आप डायरेक्ट इस तरह से लिख सकते हैं। ठीक, उम्मीद करते हैं प्यारे बच्चों आपको ये सारी बातें समझ में आ रही हैं। अब देखिए जो प्रॉपर्टी सेवन है ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट है। अगर जीरो से टू ए के बीच में, जीरो से टू ए के बीच में किसी फंक्शन को इंटीग्रेट करना है तो फिर डायरेक्ट इसको इंटीग्रेट करने के चक्कर में आप न पड़िएगा। इसका आंसर अगर आपको इस प्रॉपर्टी को फॉलो करता है एफ टू ए, मतलब जो अपर लिमिट है इसमें से अगर आपने एक्स को सब्ट्रैक्ट किया और इसकी आगे माइनस आ गई माइनस एफ एक्स, तो इसका मतलब इसका आंसर डायरेक्ट आप लिखेंगे जीरो। लेकिन F two A minus x बराबर एफ एक्स लिखा है तो ये जो ए का कोएफिशिएंट है अर्थात टू, ये पहले आ जाएगा तो टू टाइम्स जीरो से A F x D x. ठीक, कैसे, जैसे अगर मैं एग्जाम्पल के माध्यम से समझाना चाहूं, पहला अगर लिखा है जीरो से टू पाई, आपका लिखा है साइन एक्स डी एक्स, तो देखिए आप जानते हैं कि sine two pi minus x is equal to होता है माइनस का साइन एक्स। ठीक, यानी कि इस प्रॉपर्टी को फॉलो कर रहा है, तो आपको इंटीग्रेट करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट आंसर जीरो लिखे। लेकिन अगर यहीं पे लिखा है आपका जीरो से टू पाई और लिखा है यहां पे कॉस, ये लिखा है कॉस एक्स डी एक्स, तो अब इसका क्या लिखेंगे आप यहाँ पे, अब यहाँ पे देखिए हम लोग जानते हैं कि cos two pi minus x बराबर होता है आपका कॉस, तो यहाँ पे आपका हो जाएगा टू टाइम्स जीरो से, यानी ए टू बाहर आ जाएगा कि टू टाइम्स जीरो से पाई इंटीग्रेशन ऑफ ये हो जाएगा कॉस एक्स डी एक्स। ठीक, तो आप इसको ऐसे लिखें। चलिए हमने बताया कि पूरा जो गेम है हमारा डेफिनेट इंटीग्रेशन का, निश्चित समाकलन का, ये पूरा प्रॉपर्टी बेस्ड है। वही सिक्स और सेवन प्रॉपर्टी को एक्सप्लेन कर दिया है कि माइनस ए से एफ एक्स डी एक्स को प्यारे बच्चों ये जीरो से हो जाएगा आपका A f x plus f minus x, वही पुरानी कहानी। अगर इसकी वैल्यू माइनस एफ एक्स है, अगर एफ एक्स और है तो जीरो हो जाएगा, इवन है तो टू टाइम्स हो जाएगा। जीरो से two A f x d x बराबर जीरो से f x plus A f two A minus x, आप ऐसे भी लिख सकते हैं। उसी चीज का एक जनरल फॉर्म लिखा हुआ है। एक प्रॉपर्टी नंबर टेन बड़ी इंपॉर्टेंट है। क्या, अगर ए से बी के बीच में किसी फंक्शन को आप इंटीग्रेट करते हैं तो इसकी वैल्यू वही आएगी जो ए से बी को ऐड करिए और एक्स में से सब्ट्रैक्ट, इसमें से एक्स को सब्ट्रैक्ट करिए, इन दोनों का मान आपस में सेम आएगा। मतलब मैं ये कहना चाह रहा हूं कि अगर आपका कहीं लिखा है कि वन से टू एक्स डी एक्स, तो इसकी वैल्यू वही आएगी, इन दोनों को जोड़ दीजिए, और इसमें से यक्स को घटा दीजिए, ये दोनों मान आपस में इक्वल है। प्रॉपर्टी 11 क्या कह रही है, अगर ए से b f x d x लिखा है तो आप इसमें से इसको घटा दीजिए, बी माइनस ए, यानी कि इन दोनों में से ए को घटा दीजिए तो यहाँ पे जीरो हो जाएगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा b minus a, b minus a बाहर आ जाएगा, जीरो से ए। अब एक्स की जगह आप रिप्लेस कर देंगे एफ बी माइनस इसका कोएफिशिएंट बी माइनस ए, वन की जगह क्या लिख सकते हैं b minus x into x plus a d x, ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी। ठीक, चलिए आइए अब हम लोग यहाँ पे जैसा कि स्क्रीन पे देख रहे हैं एनडीए में पूछा हुआ बड़ा फेमस क्वेश्चन है, आपके बोर्ड एग्जाम में भी कई बार एक क्वेश्चन आया है, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं। इसको आप सॉल्व करते हैं बाकायदे एक काफ़ी टाइम लगता है और काफ़ी आप पेज कवर करते हैं, उसके बाद इसका आंसर आता है। लेकिन इसी क्वेश्चन को अगर हम लोग एनडीए के प्रिपरेशन के दौरान एज ए एनडीए के पर-, अ, परिप्रेक्ष्य में हम लोग देखेंगे तो इसका आंसर, इसके पीछे एक कहानी ये होती है प्यारे बच्चों, अगर कहीं भी आपको जीरो से ऊपर लिखा है पाई बाई टू, अगर कोई एक फंक्शन लिखा है आपका एफ एक्स, अगर प्यारे बच्चों वही फंक्शन नीचे लिखा है एफ एक्स और पाई बाई टू में से एक्स को घटा के अगर यहां पर लिखा है यानी f pi by two minus x, कोई एक फंक्शन लिखा है एफ एक्स, ध्यान से समझिएगा, कोई एक फंक्शन लिखा है एफ एक्स, वही फंक्शन यहां पे लिखा है एफ एक्स, अगर नीचे जीरो और यहां पे जो नंबर लिखा है, यहां पे जो भी लिखा pi by two, pi by two minus x लिखा है, अगर इस पैटर्न को फॉलो करता है तो आपको प्यारे बच्चों कुछ नहीं करना, पाई बाई टू का आधा, नब्बे का आधा आप कहेंगे पैंतालीस, और इसको आप लिख सकते हैं पाई बाई फोर, अर्थात one by two into upper limit, और यही आपका हो जाएगा पाई बाई फोर आंसर। अब आइए क्वेश्चन में हम लोग देखते हैं, ये लिखा है जीरो से पाई बाई टू, आपका लिखा अंडर रूट साइन एक्स, ठीक वही चीज यहां पे भी लिखा है, और यहां पे देखिए pi by two minus x, sine pi by two minus x बराबर क्या होगा कॉस एक्स, यानी कि f x, f x f pi by two minus x लिखा है, तो इसका आधा कर देंगे और आप कहेंगे बहुत इजी तरीके से सर इसका आंसर तो पाई बाई फोर। आप देख रहे हैं कि प्यारे बच्चों इसमें शुद्ध पांच सेकंड भी नहीं लग रहा। ये होती है कॉन्सेप्चुअल क्लियरिटी। तो ये चीज मैं आपको एक छोटे से एग्जाम्पल के माध्यम से मैं आपको समझाना चाह रहा हूं कि हम वो सारी चीजें जैसा कि जो एनडीए में आता है अलेवन ट्वेल्थ के सिलेबस पे ही बेस्ड हमारे क्वेश्चन रहते हैं, बस चूंकि हम लोग बोर्ड लेवल पे क्या करते हैं या एकेडमिक लेवल पे हम लोग उनका सॉल्यूशन बहुत लंबा लंबा देते हैं, बड़ा टाइम टेकन करते हैं। हम उसी क्वेश्चन से उसी क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे बीस पच्चीस तीस सेकंड में सॉल्व करने की टेक्निक बताते हैं, अप्रोच बताते हैं, उस लेवल के कॉन्सेप्ट बताते हैं बोर्ड के साथ ही, ताकि आपको एक्स्ट्रा प्रेशर लेने की कोई जरूरत नहीं होती है, ना आपका टाइम वेस्ट होता है। ठीक, आइए अब देखिए प्यारे बच्चों सेम चीजें, दूसरा क्वेश्चन बस पकड़ने की जरूरत, जीरो से पाई बाई टू लिखा है, कोई एक फंक्शन फाइव एक्स लिखा, वही फंक्शन यहां लिखा है। अब देखिए pi by two minus x, five pi by two minus x यहां पे लिखा है, यानी कि जो पुराना वाला कॉन्सेप्ट हमने बताया था, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सेम वही, इसका आधा कर देंगे पाई बाई फोर। चलिए अब ई देखिए क्वेश्चन लिखा हुआ है कि वन से लेके ई, ई की power x, one plus x log x upon x d x is equal to. तो प्यारे बच्चों हम लोग क्लास 12th में इंडेफिनिट इंटीग्रेशन में एक कॉन्सेप्ट जानते हैं। अगर e की पावर x लिखा है और यहाँ पे कोई एक फंक्शन एफ एक्स लिखा है और इसका अगर एक डेरिवेटिव लिखा है, तो प्यारे बच्चों इसको इंटीग्रेट करने की जरूरत नहीं है। अगर आपको e की पावर x दिखा और इसके अंदर आप देखिए कोई एक फंक्शन लिखा उसका अगर डेरिवेटिव लिखा हुआ है, तो आप डायरेक्ट क्या करेंगे, e की पावर x इंटू ये जो फंक्शन लिखा है वो फंक्शन लिख देंगे, ठीक। इसका मतलब अब हम लोग इस क्वेश्चन को इसी पैटर्न पे सॉल्व करने का प्रयास करेंगे। तो ये वन से लिखा है, लिखा है ई तक, e की पावर x, हम लोग इसको लिख सकते हैं x log x plus one upon x d x. चलिए वही वाले कॉन्सेप्ट पे हम लोग इसको ब्रेक करते हैं। तो वन से लेके ई तक e की पावर x डिवाइड कर देंगे तो ये हो जाएगा log x प्लस ये हो जाएगा आपका one by x d x. देखिए ये log x का हर बच्चा जानता है डिफरेंशिएशन होता है वन बाई एक्स। इसका मतलब हम लोग डायरेक्ट लिख सकते हैं e की power x into log x, limit ये कहेंगे वन से ई तक, आप लिमिट लगाएंगे e की power e into log e base e minus e की power one into log one base e. ए क्या हो जाएगा, लॉग वन का मान जीरो, मल्टीप्लाई करेंगे जीरो हो जाएगा, इसका मान वन, ये हो जाएगा e की पावर e। इस तरह से हम लोग देख रहे हैं e is correct answer. आप देख रहे हैं कितने खूबसूरती के साथ हम लोग क्वेश्चन को पांच से दस सेकंड के बीच में खटा खलास कर रहे हैं। आइए अब यहां पे देखिए प्यारे बच्चों, वही पुरानी कहानी, जीरो से two a f x upon f x. अब देखिए two a minus f x यहां पर लिखा है तो इसका आधा, इसका आधा कितना होगा ए, ठीक। अब यहां पे देखिए प्यारे बच्चों, ये लिखा है माइनस ए से लेके ए तक x under root a square minus x d x. देखिए यहाँ पे x को रिप्लेस करेंगे माइनस एक्स से, माइनस एक्स का स्क्वायर करेंगे तो ये तो आपका इवन ही रहेगा, इसमें कोई चेंज नहीं होगा। लेकिन यहाँ पे क्या हो जाएगा, माइनस आ जाएगा यानी ऑड। ओवरऑल ये पूरा फंक्शन जो लिखा हुआ है x under root a square minus x square, ये एक ऑड फंक्शन लिखा है, अर्थात विषम फलन है, विषम फलन है। अगर ये विषम फलन है तो फिर इसको आपको सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, इसका आंसर डायरेक्ट आप जीरो ट्रिक करें।
चलिए तो प्यारे बच्चों, मैंने आपने देखा कि डेफिनेट इंटीग्रेशन का छोटा सा नमूना मैंने आपके सामने पेश किया इस टॉपिक का, एक स-, एक, अ, छोटा सा इंट्रोडक्शन पार्ट मैंने पेश किया। इंट्रोडक्शन पार्ट में आपने देखा प्रीवियस ईयर के कम से कम 5 से 6 सवालों को आपने यहाँ पे सॉल्व करने का प्रयास किया और, अ, ये इसकी प्रॉपर्टी को आपने देखा। तो अगर आप चाहते हैं, आप इंटरेस्टेड हैं एज ए ऑफिसर के रूप में देश सेवा करना चाहते हैं, तो प्यारे बच्चों अगर आप 12th में हैं तो मैं कहूँगा आपको डोगराज बैच आप जरूर ज्वाइन करिए। डोगराज बैच में मैं आपको 12th बोर्ड के साथ साथ आपको NDA लेवल की तैयारी कराऊंगा, ये मेरा आपसे कमिटमेंट है। तो प्यारे बच्चों आज के लिए इतना ही, जय हिंद, फिर हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।